हेलो स्टूडेंट्स, टेंथ क्लास की इंग्लिश बुक का सेकंड चैप्टर है Nelson Mandela long walk to freedom. ये सेकंड वीडियो है। पिछले वीडियो में हमने 14 सेंटेंसेस करे थे, मैं आपको translation करा रहा हूँ, एक एक वर्ड आपको बतला रहा हूँ। Exam में आपको कभी दिक्कत नहीं होगी। शुरुआत में दिक्कत हो सकती है जब करते हैं, लेकिन ये मान के चलिए आगे आपको कभी दिक्कत नहीं होने वाली। तो शुरू करते हैं। सेंटेंस 15, पिछले वीडियो का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। लोगों को एक दूसरे से प्रेम करना चाहिए। भाई यहाँ पे एडवाइस है, चाहिए, तो शुड से हम बनाएंगे। अच्छा, इसमें वर्ब क्या है? वर्ब है प्रेम करना। तो वर्ब क्या होती है? जो वर्क हम करते हैं, कार्य, जैसे खाना, जाना, रोना, बोलना, ये वर्क होता है। वर्ब है ये। और वर्ब जो है किसके लिए इस्तेमाल हुई है? ये वर्ब हुई है लोगों को, ये सब्जेक्ट है। तो लोगों को प्रेम करना चाहिए। कल शुड, शुड के साथ में फर्स्ट फॉर्म आती है। प्रेम करना होता है, वर्ब है लव। पीपल शुड लव, लोगों को प्रेम करना चाहिए। वन अनदर, एक दूसरे से। ईच अदर भी लिख सकते हैं, दो लोगों के लिए आता है वन अनदर, एक दूसरे। ज़्यादा लोगों के लिए हम वन अनदर लिखते हैं, वरना ईच अदर भी लिख सकते हैं। 16, क्योंकि, एज, क्योंकि के लिए एज भी लिख सकते हो और बिकॉज भी। प्रेम स्वाभाविक रूप से आता है। अब ये देखो, ये वर्ब है, आना, कार्य वर्ब है, ये किसके लिए आया है? प्रेम के लिए। प्रेम है सब्जेक्ट। ये प्रेम आता है, वर्ब आता है, प्रेजेंट डेफिनेट है, प्रेजेंट डेफिनेट में डज नहीं आता एफर्मेटिव में, और एस लगा देते हैं, तो एस लगा दिया, लव कम्स, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो लव कम्स प्रेजेंट डेफिनेट स्वाभाविक रूप से, मीन्स नेचुरली। इसे ध्यान से देखो, लव कम्स नेचुरली बिकॉज या एज लव कम्स नेचुरली, बहुत ही आसान बना हुआ है। सेवनटीन सेंटेंस, मंडेला मानते थे कि, भाई अब क्या है, पास्ट इंडेफिनिट में ते थे, अब जब था और था आता है, था पास्ट है और था है, ये पास्ट इंडेफिनिट में हो गया, इसमें हम डिड नहीं लगाते, सेकंड फॉर्म यूज करेंगे। मंडेला मानते थे, मंडेला बिलीव्ड, डिड नहीं आया सेकंड फॉर्म, ही दैट। हर आदमी के दो दायित्व होते हैं। अब भाई यहाँ पे क्या है, ये पास्ट में है और कोई ये यूनिवर्सल ट्रूथ के तौर पे हम नहीं मान रहे हैं कि उनका एक बिलीफ था, जैसे हम जो है है की बजाय था मान के करेंगे, था मान के तौर पे करेंगे। अच्छा, जैसे मेरे पास कार है, आई हैव अ कार, मेरे पास कार थी, आई हैड अ कार, मेरे पास कार थी, पास। तो यहाँ पे हम पास का सेंस दे रहे हैं, हर आदमी के दो कर्तव्य होते हैं। पास्ट में बनाना है क्योंकि पिछला पास्ट में है, कोई यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं। एवरी मैन, हर आदमी, पास्ट में, पास्ट के सेंस में हेड आएगा, पास्ट के सेंस में आ गया। देखो हम हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट कर रहे हैं, तो जरूरी नहीं है हिंदी का हर एक वर्ड इंग्लिश में एज इट इज लग जाए, कई बार लग जाता है और कई बार नहीं लगता है। इस सेंटेंस में क्या है, हमें जो है मतलब सेंस इसमें सही लगाना है, यहाँ पे बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं बैठ रहा है हिंदी से।
एवरी मैन हैड, हर आदमी के हैं टू ड्यूटीज, दो कर्तव्य। ड्यूटीज का दूसरा वर्ड है ऑब्लिगेशंस। ऑब्लिगेशंस थोड़ा मुश्किल शब्द है, वरना ड्यूटीज लिख सकते हो। हर एक आदमी के हैड टू ड्यूटीज, दो कर्तव्य थे, पास्ट में आपने बनाया इसे। एक अपने परिवार के प्रति, भाई ये जो है ना, इसमें क्या है, एक अपने परिवार के प्रति है, थोड़ा सा चेंज कर ले रहे हैं क्योंकि हम यहाँ से हिंदी से English में चेंज करेंगे ट्रांसलेट, तो हमें यहाँ पे जो है अपने English के हिसाब से सोचना पड़ेगा। एक, वन is, एक है, एक है, one is to his family, अपने परिवार के प्रति, क्या आ गया, के प्रति, टुवर्ड्स, इसमें आप टुवर्ड्स यूज कर सकते हो, one is towards his family, यहाँ पे टुवर्ड्स लगा सकते हैं, one is towards his family और क्या गया एंड, दूसरे अपने राष्ट्र के प्रति, एंड द अनदर या फिर अदर, कुछ भी यूज कर सकते हो, अनदर कर लो, अदर यूज कर लो, सेकंड यूज कर लो, इज लगाने की जरूरत नहीं है, इज यहाँ पे एक ही सेंटेंस चला, इज यहाँ पे लगा चुके हो, इज मत लगाओ, इज टू हिज फैमिली लगा दोगे तो गलत नहीं है, अगर यहाँ पे इज लगा दोगे तो गलत नहीं है, और ना लगाओगे तो ज़्यादा बेहतर है। And the another is to his nation, अपने नेशन के प्रति। तो हर आदमी के दो कर्तव्य हैं, एक अपने परिवार के प्रति और दूसरा नेशन के प्रति। ये हमने इस आर एम से बनाया है, जैसे he is a good boy, ऐसे ये one is to his family, एक अपने परिवार के प्रति है। 19 लेकिन बट वह अपने दोनों कर्तव्यों को पूरा नहीं कर सके। अब यहाँ पे क्या है देखो, वह सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन होता है, जो कार्य करता है, जो कार्य करता है जिसके बारे में बताया जाए। ये वह क्या कार्य कर रहा है, पूरा नहीं कर सका, पूरा नहीं कर सका। सका माने क्या होता है, कुड होता है। पूरा करना, भाई डू लगा सकते हो और पूरा करने के तौर पर फुलफिल भी लगा सकते हो। लेकिन ही कुड, सका, कुड के साथ में फर्स्ट फॉर्म आती है फुलफिल, या तो फुलफिल लगा लो पूरा करना, या फिर डू लगा लो। नॉट आ गया, नहीं। अपने दोनों कर्तव्य, अपने, his both, both आ गया दोनों, बोथ कर्तव्य ड्यूटीज ऑब्लिगेशंस। तो यहाँ पे हिज किसके लिए आया, ही के लिए। ही के अपने की English क्या होगी, हिज. जैसे मैं कहूँ ही हिम हिज, जैसे उसकी किताब his book, उसका पेन his pen. तो यहाँ पे ही के अपने की English आई है हिज, ये अपने की English है, ही के अपने की हिज. 20 अपने देश के लिए कुछ करने के उद्देश्य से, ये थोड़ा मुश्किल है भाई, ये के उद्देश्य से, पहले इसको बनाना है, के उद्देश्य से, इन ऑर्डर टू, उद्देश्य, उद्देश्य होता है ऑर्डर, ऑर्डर जो हमें पता है कि भाई आज्ञा के लिए आता है, ऑर्डर जो होता है क्रम के लिए भी आता है, चीजों के क्रम में, उद्देश्य, उद्देश्य में भी आता है। इन ऑर्डर टू के उद्देश्य, करने, करने के लिए क्या लगाएँगे? डू. तो साथ में फर्स्ट फॉर्म आती है, करने के आ गया। इन ऑर्डर टू डू कुछ, कुछ के लिए आ गया समथिंग। अपने देश के लिए, के लिए क्या होता है? फॉर, फॉर हिज नेशन। अपने, अपने के लिए हमने लगाया। थोड़ा मुश्किल है, इसको ध्यान से देख लो। के उद्देश्य से होता है इन ऑर्डर टू, और करने के लिए do. Next twenty one, Mandela कभी अपने परिवार के प्रति दायित्व नहीं पूरा कर सके। भाई यहाँ पे क्या सके है, कुड वाला हो गया। वर्ब क्या है? दायित्व पूरा करना। और ये वर्ब किसके लिए आया है? मंडेला के लिए, सब्जेक्ट हो गया। मंडेला सब्जेक्ट है और वर्ब है ये दायित्व नहीं कर सके, कभी नहीं, नेवर। इसे अब हम बनाएँगे मंडेला सके, कुड, कभी नहीं, कभी नहीं के लिए नेवर। कुड के साथ में फर्स्ट फॉर्म आती है, फुलफिल आ गया या डू, एक लगा लो इसमें, फुलफिल लगा लो पूरा करना, या फिर डू लगा लो। अपने परिवार के प्रति कर्तव्य, दायित्व, दायित्व हो गया ड्यूटीज। यहाँ तक जो रेड पार्ट था वो यहाँ तक हो गया। मंडेला कुड नेवर फुलफिल यहाँ तक हो गया। अपने परिवार के प्रति, के प्रति क्या होता है? टुवर्ड्स, टुवर्ड्स मीन्स के प्रति, हिज फैमिली, अपने परिवार के प्रति। इसे देखो ध्यान से, लेंथी सेंटेंस से बड़ा टुकड़ों में बनाना है। पहले जो रेड पार्ट है उसे बनाओ। मंडेला कभी दायित्व नहीं पूरा कर सके। मंडेला कुड कभी नहीं, नेवर, नेवर बीच में आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ गई कुड के साथ में फर्स्ट फॉर्म फुलफिल, और फिर इस कर्तव्य, और ये जो बाकी का है अपने परिवार के प्रति, ये हमने लास्ट में लिख दिया टुवर्ड्स हिज फैमिली। 22 पहले रेड पार्ट को बनाना है। मंडेला ने याद किया कि, अब देखो मंडेला वर्ब क्या है? याद करना, और पूरा पास्ट में तो मंडेला पास्ट इंडेफिनिट में रिमेंबर्ड, डिड नहीं लगाया, और ये सेकंड फॉर्म यूज करिए, मंडेला रिमेंबर्ड, की के लिए दैट आ गया। बचपन में शुरू में लिख दिया इन चाइल्डहुड, बचपन में, इन चाइल्डहुड। स्वतंत्रता का मतलब था, इसे पास्ट इंडेफिनिट में बनाया, स्वतंत्रता का मतलब थोड़ा चेंज कर ले रहे हैं, होता था पास्ट इंडेफिनिट में स्वतंत्रता का मतलब होता था, स्वतंत्रता फ्रीडम, और मतलब होना होता है, मीन की सेकंड फॉर्म आती है मेंट, सेकंड फॉर्म यूज करिए, पास्ट इंडेफिनिट है सेकंड फॉर्म, फ्रीडम मेंट, स्वतंत्रता का मतलब होता था, मेंट माने यहाँ पे मतलब होना, पास्ट इंडेफिनिट में बना हुआ है स्वतंत्रता का मतलब। नेक्स्ट है 23, जो वह करना चाहते थे कर सकें। अच्छा ये जो आया है, जो के लिए हम सोचेंगे भाई विच या दैट और या फिर हु लगा दें। जब हम कोई बात करते हैं उसके लिए हम वॉट लगाते हैं, वॉट माने भी जो होता है। जैसे जो मैं कहूँगा वो तुम्हें करना होगा, what I say you will do, जो तुम सोचते हो what you think you will do, जो तुम सोचते हो वो करो। तो जब बात के लिए हो, बात के लिए तो हम जो की इंग्लिश वॉट लगाते हैं, तो यहाँ पे हम लगाएँगे वॉट।
पहले रेड पार्ट बनाते हैं, जो व्हाट वह करना चाहते थे, पास्ट इंडेफिनिट में डिड नहीं लाया सेकंड फॉर्म, वह ही सेकंड फॉर्म आ गई वांटेड। पास्ट इंडेफिनिट में व्हाट ही वांटेड करना टू डू हो गया। देखो रेड पार्ट में what he wanted to दो वर्ब को हम जो है टू से जोड़ देते हैं, दो वर्ब को हम बिना टू के नहीं लिखेंगे, wanted to do first form है, जो वह करना चाहते थे, इतना हो गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा बदल लेते हैं हिंदी में, वह कर सकें, वह कर सकें ही कुड. अब आप लगाना चाहो तो करने के तौर पर डू डू लगा सकते हो, लेकिन जरूरत नहीं है, यहाँ पे ऑलरेडी हमने डू लगा दिया, एक ही सेंटेंस है और डू लगा दिया हाँ काफ़ी है। अगर लिखना चाहो तो ही कुड डू लिख सकते हो। इंग्लिश में कई बार छोड़ देते हैं, पूरा मीनिंग है वो इससे क्लियर हो रहा है, जो समझने वाला वो समझ जाएगा कि है वो यहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है। इसे एक बार देख लो, ये थोड़ा मुश्किल सेंटेंस है, इसका स्ट्रक्चर मुश्किल है। जो वह करना चाहते थे वह कर सकें। ट्वेंटी फोर, मंडेला की स्वतंत्रता की समझ उम्र और अनुभव के साथ बदल गई। देखो वर्ब है ये बदल गई, कार्य हुआ ये बदलना, बदलना वर्ब है, कार्य होना जैसे खाना जाना, और सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है ये पूरा, ये थोड़ा दिक्कत करेगा, की से जुड़ा हुआ है, ये सब्जेक्ट है, ये की से जुड़ा हुआ है ऑफ से, इस वजह से ये पूरा सब्जेक्ट है, पूरा सब्जेक्ट है। ध्यान से, मंडेलाज अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग होता है समझ, ऑफ फ्रीडम, ऑफ मीन्स की, और ये भी अपोस्ट्रोफी एस है, ये भी की है, जो की से जुड़ा हुआ है, इसका मतलब ये सेंड जो पूरा ये सब्जेक्ट एक ही है क्योंकि ये की से जुड़ा हुआ है, और जो की से जुड़े हुए होते हैं उनको हम पूरा एक साथ ही जोड़ के रखेंगे, ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट है। Mandela's understanding of freedom past indefinite है, बदल गई, बदल गई, डिड नहीं आया सेकंड फॉर्म, चेंज होता है, चेंज की सेकंड फॉर्म चेंज्ड। इसे देखो सब्जेक्ट इसका खासकर देखो, सब्जेक्ट जो है थोड़ा मुश्किल है। उम्र और अनुभव के साथ, के साथ मीन्स क्या होता है, विद, विद उम्र और अनुभव, एज एंड एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस हो गया अनुभव। तो इसमें सब्जेक्ट जो है वो थोड़ा मुश्किल है, सब्जेक्ट बहुत लेंदी है, पूरा पूरा मंडेलाज अंडरस्टैंडिंग ऑफ फ्रीडम, ये पूरा यहाँ तक सब्जेक्ट है और वर्ब है चेंज्ड, पास्ट इंडेफिनिट में डिड नहीं है सेकंड फॉर्म। लास्ट स्लाइड है, सेकंड लास्ट स्लाइड है ट्वेंटी फाइव। उन्हें एहसास हुआ कि स्वतंत्रता एक मिथ्या थी। अब देखो उन्हें मीन्स क्या है यहाँ पे, ही, मंडेला की बात हो रही है, पूरी स्टोरी पास्ट में, जैसे हम पास्ट में डेफिनेट बनाएंगे, डिड नहीं लाएंगे second form, he realised, felt भी लगा सकते हो, ही फेल्ट दैट, उन्हें सेकंड फॉर्म आ गई, उन्हें एहसास हुआ या उन्होंने अनुभव करा दैट स्वतंत्रता एक मिथ्या थी, स्वतंत्रता ये हो गया फ्रीडम, थी वॉज एन इल्यूजन, इल्यूजन होता है मिथ्या मीन्स भ्रम, भ्रम थी।
इल्यूजन, भ्रम थी। भाई जैसे होता है ना sentence is are am was वाले में वर्ब नहीं होती, जैसे he is a good boy, verb नहीं है, कोई कार्य ऐसा नहीं हुआ, जाना रोना बोलना। इसी तरीके से वह अच्छा लड़का था, he was a good boy. तो ये ऐसा वही सेंटेंस है, फ्रीडम वॉज एन इल्यूजन। जैसे हम कहें आयरन इज ब्लैक, इसमें कोई वर्ब नहीं है, खाना जाना रोना इसमें वर्ब नहीं है, तो इससे आ गया। अब मैं कहूँ आयरन काला था, वॉज ब्लैक, तो ये इसी तरीके का सेंटेंस है, freedom was an illusion, freedom एक भ्रम थी, मिथ्या थी, जो वह बचपन में अनुभव करते थे। वह सब्जेक्ट, और वर्ब क्या है, अनुभव करना, वही कार्य हुआ है करना, अनुभव करना। पास्ट इंडेफिनिट में बनाएंगे जो वह अनुभव करते थे, जो के लिए दैट लगा दिया है, विच, दैट ज्यादातर लगाते हैं, जो दैट, वह ही आ गया। अनुभव करना सेकंड फॉर्म में, पास्ट इंडेफिनिट बनाएंगे, सेकंड फॉर्म ही फेल्ट या फिर ही रियलाइज्ड, रियलाइज्ड कर सकते हैं सेकंड फॉर्म, ही रियलाइज्ड। अच्छा एंजॉयड भी लगा सकते हैं, क्योंकि हम English में बना रहे हैं, ट्रांसलेट कर रहे हैं, तो English के हिसाब से थोड़ा सोच के देखो, बचपन को एंजॉय करने पर हम लगा सकते हैं, तो यहाँ पर हम एंजॉयड भी लगा सकते हैं। थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन English को जो समझता है उसके लिए ये ठीक है, एंजॉयड बिल्कुल एक्यूरेट है। तीन है, महसूस करते थे, रियलाइज भी लगा सकते हैं, फेल्ट भी लगा सकते हैं, और एंजॉय करते थे चाइल्डहुड में, एंजॉयड यहाँ पे सेकंड फॉर्म है, वो एंजॉय करते थे चाइल्डहुड में। लास्ट स्लाइड है 27, मंडेला का मानना है स्वतंत्रता एक स्थिति है। अब देखो ये प्रेजेंट में है, मंडेला मानते हैं, ये एक जो है वो प्रेजेंट में दिया हुआ है, मंडेला बिलीव्स, प्रेजेंट डेफिनेट है। और यहाँ पे जब वर्ब सिंगुलर होता है, सिंगुलर, तो वर्ब में हम एस या ई एस लगा देते हैं, तो यहाँ पे एस लगा दिया है, एस या ई एस लगाते हैं, तो यहाँ पे एस लगाया है, बिलीव के आगे एस जोड़ दिया है, सिंगुलर है। मंडेला बिलीव्स, मंडेला मानते हैं प्रेजेंट डेफिनेट में ही दैट स्वतंत्रता एक स्थिति है, ये प्रेजेंट में स्वतंत्रता फ्रीडम है, is a state, state means है स्थिति, स्टेट स्थिति। तो जैसे सेंटेंस बतलाया था ना, आयरन इज ब्लैक, इसी तरीके का सेंटेंस है freedom is a state, freedom एक स्थिति है। अगला सेंटेंस थोड़ा मुश्किल है, 28, जिसमें व्यक्ति रोजगार, शिक्षा, व्यवसाय के साथ बिना समस्या के रहता है। ये जो बहुत लेंथी सेंटेंस होते हैं, इसमें पहले वर्ब को देखो और देखो ये वर्ब किसके लिए बना है। यहाँ वर्ब क्या है, वर्ब जो सेंटेंस के आखिर में मिलेगा हिंदी में, रहता है। ये वर्ब किसके लिए बना है, जिसमें व्यक्ति रहता है। ये जो रेड पार्ट है ये बनाना है, जिसमें व्यक्ति रहता है, ये बनाना है व्यक्ति रहता है, इसमें मीन्स इन विच।
जिसमें इन विच व्यक्ति रहता है, प्रेजेंट डेफिनेट है, अ पर्सन, हमने एक व्यक्ति माना है, प्रेजेंट डेफिनेट है, वर्ब में हमने एस लगा दिया। प्रेजेंट डेफिनेट में अगर सिंगुलर सब्जेक्ट होता है वर्ब में हम एस लगा देते हैं। अ पर्सन लिव्स, एक व्यक्ति रहता है। अब बनाना है रोजगार, शिक्षा, व्यवसाय के साथ। साथ क्या होता है? With, with employment, education and occupation. Occupation means व्यवसाय। अब जो है पर्पल कलर में बिना समस्या के, बिना समस्या, बिना मीन्स विदाउट एनी प्रॉब्लम्स, बिना समस्या, हमने यहाँ पे समस्याओं के माना है, बिना समस्याओं के, प्रॉब्लम्स करा है समस्याओं, प्लूरल, विदाउट एनी प्रॉब्लम्स। पूरी स्टोरी को 28 सेंटेंस में डिवाइड करा था, जिसका मैंने एक एक सेंटेंस को आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट कराई है। उम्मीद करूंगा आपको अच्छी तरह से समझ में आई। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.